आज हम बात करने वाले हैं, Realme phone में app drawer को कैसे हटा सकते हैं, यानि कि app drawer को कैसे बंद कर सकते हैं, तो app drawer को हटाने के लिए आप अपने phone में settings को open करिए, settings open करने के बाद ऐसा interface आएगा, और उसके बाद नीचे आकर आपको मिलेगा home screen and lock screen का option, इस वाले option पे click करिए, home screen and lock screen पे click करेंगे, तो ऐसा interface आएगा, उपर आपको मिलेगा home screen mode, home screen mode वाले option पे click करिए, और अगर आपको show होता है इस टाइप से home screen locked, तो ये जो option आपको नीचे मिलेगा, lock home screen इसे disable करिए, यानि कि बंद करिए, उसके बाद home screen mode पे click करिए, और नीचे आपको मिलेगा standard mode, एक मिलेगा drawer mode, तो drawer mode आपका select होगा, तो standard mode वाले option पे click करिए, नीचे apply पे click करिए, उसके बाद switch पे click करिए, थोड़ा सा wait करिए, और आपके phone से app drawer हट जाएगा, देख सकते हैं, तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like करें और हमारे channel को subscribe जरूर करें,